लास्ट वीडियो में हमने सेक्शन एट किया था GST के अंदर। अब हम सेक्शन एट करेंगे। सेक्शन सेवन लास्ट वीडियो में करा था, जिसके अंदर हमने सप्लाई का मीनिंग समझा था कि सप्लाई क्या होती है, उसके उसके रिस्पेक्टिव हमने सारी डिटेल समझ ली थी कि section seven sub section one A one B one A A sub section two sub section three सब कुछ schedule one schedule two schedule three जो उससे रिलेटेड था। अब यहाँ पे अब हमारे पास आता है सेक्शन एट। सेक्शन एट के अंदर हमें taxability दी गई है composite एंड मिक्स सप्लाई की, composite supply पे क्या टैक्स लगेगा और मिक्स सप्लाई पे क्या टैक्स लगेगा। तो अब सेक्शन एट के लिए हमें section two sub section thirty and section two and sub section seventy four समझना ज़रूरी है, क्योंकि उससे हमें ये समझ आएगा कि composite एंड मिक्स सप्लाई होती क्या है। सेक्शन टू सब सेक्शन थर्टी के अंदर हमें ये दे रखा है कि composite supply क्या होती है और सेक्शन टू सब सेक्शन सेवेंटी फोर के अंदर हमें दे रखा है कि मिक्स्ड सप्लाई क्या होती है। तो बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है कि ये दोनों क्या होते हैं और ये सीधे सीधे एग्जाम में पूछ लेता है कि इसका मीनिंग क्या है और इसकी taxability कैसे होगी। अब composite supply क्या होती है, composite supply को आप एक इलस्ट्रेशन से समझ सकते हो, देन अगर आप इसकी डेफिनेशन पढ़ोगे तो समझ आ जाएगा कि composite supply क्या होती है। जैसे मान लो कि आप एक होटल में गए, जब होटल में जाके रुके आप वहाँ पे आपने तीन दिन का स्टे किया, थ्री डेज़ का स्टे किया। अब आप तीन दिन स्टे करोगे तो ऑब्वियस सी बात है ना कि आपको वहाँ तीन दिन अगर रहोगे तो एटलीस्ट वो आपको ब्रेकफास्ट और डिनर वहीं पे प्रोवाइड करेंगे। और ये क्या चीज़ है अपने आप में एक नेचुरली बंडल्ड है कि ऑब्वियस बात है कि यार ये तो करना ही पड़ेगा आपको साथ में। तो यहाँ पे अब ऐसा नहीं है कि इसके लिए आपसे वो चार्जेस नहीं लेगा, हो सकता है कि जो स्टे आप कर रहे हो उसी के अंदर इसके चार्जेस इसने इंक्लूड कर रखे हो, है ना, ऐसा ही होता है। तो यानी कि ये क्या है, ये एक अलग सर्विस दे रहा है आपको और एक ये अलग सर्विस है जो कि वो आपको अपने होटल में एकोमोडेशन दे रहा है, अपने रहने की जगह दे रहा है। तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन वो आपको प्रोवाइड कर रहा है एक साथ, एक ही एक ही बंडल में कि ये दोनों साथ में आप ले लो। तो ये क्या हो जाएगा, composite supply हो जाएगी, यानी कि जो चीज़ नेचुरली एक साथ आपको देनी ही पड़ेगी उसको हम क्या बोल देते हैं, composite supply बोल देते हैं। जैसे देखो यहाँ पे इलस्ट्रेशन दे रखी है कि अगर आप एक टेलीविज़न खरीदते हो, ठीक है, आपने एक टेलीविज़न खरीदा तो उस टेलीविज़न के साथ आपको वारंटी देना, ठीक है, कि इसके अंदर वारंटी है, इतने टाइम में अगर इसमें कोई खराबी होगी तो हम उसको ठीक कर देंगे। ये अपने आप में क्या है, नेचुरल चीज़ आपको देनी ही पड़ेगी ये वारंटी, बिना वारंटी के वो आपका टीवी बिकेगा भी नहीं और साथ में देनी ही पड़ती है। तो ये ये क्या कहलाएगा अपने आप में, नेचुरल नेचुरली बंडल्ड कहलाएगा कि नेचुरली ये चीज़ साथ में होनी ही चाहिए थी। अब यहाँ पे ये जो नेचुरली बंडल्ड है, अब ऐसा होगा इसके अंदर कि एक चीज़ ऐसी होगी जो कि प्रिंसिपल सप्लाई होगी। प्रिंसिपल यानी कि अगर आपने ये लिया ना इसलिए आपको दूसरी चीज़ लेनी पड़ रही है, लेकिन अगर आप दूसरी चीज़ लेते हैं इसलिए आपको पहली चीज़ नहीं लेनी पड़ती। जिसका मतलब जैसे अगर मान लो आप एक होटल में जाते हैं, वहाँ जाके आप सिर्फ खाना खाने गए तो आपको ज़रूरी थोड़ा ना कि वो कहेगा नहीं नहीं अब तीन दिन यहाँ पे रहो, ऐसा ज़रूरी थोड़ा ना है। तो यानी कि आप वहाँ तीन दिन रहे इसलिए आपको वहाँ पे खाना साथ में मिल रहा है, तो यानी कि मेन चीज़ क्या है वहाँ पे रहना, और जो सेकेंडरी चीज़ है वो क्या है, ब्रेकफास्ट या डिनर वहाँ का। तो जो चीज़ प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल क्या हो जाएगी यहाँ पे, यहाँ रहना, प्रिंसिपल यहाँ पे क्या हो जाएगा, टीवी। ऐसा थोड़ा ना कि आप जाओगे कहोगे भाई मुझे वारंटी दे दे, मुझे टीवी नहीं चाहिए, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो टीवी जो है वो क्या है यहाँ पे, प्रिंसिपल सप्लाई है।
तो अब आपको ये समझ आ गया कि composite supply क्या होती है कि अगर दो चीज़ें अगर आपको सप्लाई की जा रही है और वो कैसे है, नेचुरली बंडल है कि दो तीन चार चीज़ें कुछ भी एक साथ दी जा रही है और उनमें से एक मेन चीज़ है प्रिंसिपल सप्लाई है जिसकी वजह से आपको बाकी सारी चीज़ें लेनी पड़ रही हैं या आपको दी जा रही हैं, तो ये सब क्या है, नेचुरली बंडल है कि आपको लेनी ही पड़ेंगी एक साथ। तो ये क्या होती है, हमारी composite supply होती है। लेकिन मिक्स सप्लाई में भी कुछ ऐसा ही होता है, लेकिन मिक्स सप्लाई में जो दूसरी चीज़ें आपको साथ में दी जाती है ना वो नेचुरली बंडल नहीं होती, यानी कि उनकी साथ में ज़रूरी नहीं होती, मतलब नेसेसिटी नहीं होती, फिर भी आपको साथ में दी जाती हैं। ठीक है, जैसे कि मान लो कि एक शॉपकीपर जो है एक स्टोरेज वाटर बॉटल्स बेच रहा है रेफ्रिजरेटर के साथ, तो बॉटल्स जो है वो अपने आप में कोई यहाँ पे नेसेसरी सप्लाई नहीं थी, यानी कि आप एक फ्रिज खरीदने गए, फ्रिज के साथ उसने आपको क्या किया, बॉटल्स भी बेच दी, तो बॉटल्स तो बाद में भी बाहर से जाके भी खरीद सकते थे, कोई मतलब नहीं बन रहा था उसका, है ना। तो ये क्या है, नेचुरली बंडल नहीं है, लेकिन उसने आपको साथ में बेच दी, तो ये क्या है, मिक्स्ड सप्लाई है। कि जैसे एक वो होता है ना फ्रूट का, फ्रूट का या कोई ऐसे आप एक वो गिफ्ट वगैरह देते हो, एक बकेट बना के उसके अंदर आप ऐसे फ्रूटी रख देते हो, फिर उसके अंदर चिप्स रख देते हो, फिर उसके अंदर ऐसे ऐसे कहीं कहीं सामान रख देते हो, तो ये क्या है, ये मिक्स सप्लाई है कि ये ज़रूरी थोड़ा ना है कि आप अगर यहाँ पे एक चॉकलेट दे रहे हो तो साथ में चिप्स देना भी ज़रूरी है, चिप्स दे रहे हो तो कोल्ड ड्रिंक देना भी ज़रूरी है, तो ये मिक्स सप्लाई कहलाएगी जो कि नेचुरली बंडल नहीं है। तो ये क्या है यहाँ पे हमारे पास composite supply, जहाँ पे दो चीज़ें नेचुरली आपको देनी ही पड़ रही है एक के साथ दूसरी, लेकिन मिक्स सप्लाई में क्या होता है कि आपने ज़बरदस्ती साथ में दे रहे हो, नेसेसिटी नहीं है, लेकिन फिर भी आप उसको बेचने में लगे हुए हो कि भाई ये सारी चीज़ें एक साथ बिक जाए। तो ये डेफिनेशन हमें सेक्शन 2 सबसेक्शन 74 में दी मिक्स सप्लाई की, सेक्शन 2 सबसेक्शन 30 में दी composite supply की। अब इसकी taxability क्या होती है कि जो composite supply होती है ना, composite supply जो अभी हमने समझा, उसके अंदर जो भी आपने सप्लाई की है, जैसे मान लो आपने जो टीवी दिया था, आपने साथ में वारंटी दी, वारंटी के चार्जेस तो लिए होंगे, ऐसे थोड़ा ना फ्री में दे दोगे कोई भी चीज़। तो अब यहाँ पे taxability क्या होगी कि जो इन दोनों चीज़ों में से, या मान लो तीसरी कोई और चीज़ साथ में और भी कुछ देते, चार चीज़ें देते, कुछ भी देते, तो इनमें से हम देखेंगे कि प्रिंसिपल सप्लाई, प्रिंसिपल चीज़ कौन सी थी। जब जैसे मैंने अभी आपको ऊपर समझाया कि हम कैसे देखेंगे प्रिंसिपल सप्लाई कौन सी है, तो इसमें से टीवी जो है वो प्रिंसिपल सप्लाई है, इसी की वजह से वारंटी आपको मिल रही है, वारंटी की वजह से तो टीवी नहीं मिल रहा आपको। तो यहाँ पे taxability क्या होगी, जैसे मान लो आपने इसके दस हज़ार रुपये लिए, इसके वारंटी के आपने एक्स्ट्रा पाँच सौ रुपये लिए, तो अब यहाँ पे जो जनरली अगर देखा जाए मार्केट में, अगर आप वारंटी अलग से लेने जाते हैं कि भाई मेरे पास टीवी है, मुझे इसके आप वारंटी दे दो कि भाई मेरे कोई ख़राब हुआ, मेंटेनेंस आप अलग से लेने गए कि साल भर अगर मैं अगर कोई चीज़ ख़राब हुई तो मुझे इसके ऊपर आप ठीक कर देना, तो आपको अलग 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 से ये चीज़ लेते तो आपको पाँच सौ रुपये की मिलती है और ये दस हज़ार रुपये का मिलता। तो यहाँ पे इसके ऊपर टैक्स का रेट जो था टीवी के ऊपर दस परसेंट था, और अगर आप ये मेंटेनेंस कहीं से लेने जाते तो उसके ऊपर आपको पाँच परसेंट टैक्स देना पड़ता। अब ये आपने कैसे लिया है, नेचुरली बंडल करके लिया है इसको, आपने composite supply लिया है। तो composite supply में किस तरीके से टैक्स की ट्रीटमेंट होगी, जो कि प्रिंसिपल सप्लाई का रेट होगा। प्रिंसिपल सप्लाई का रेट क्या है, दस परसेंट, तो आपको दस हज़ार पाँच सौ पे दस परसेंट के रेट पे टैक्स देना पड़ेगा इस पूरे अमाउंट पे।
यहाँ पे आप ऐसे नहीं बोलोगे कि दस हज़ार पे मुझसे दस परसेंट ले और पाँच सौ पे मुझे पाँच परसेंट ले, ऐसा नहीं कर सकते हम। हमें जो जो ने, जो नेचुरल सप्लाई है ना, जो प्रिंसिपल सप्लाई है, उसके रेट पे हमें टैक्स देना पड़ेगा। जैसे मान लो कि आप एकोमोडेशन लेने गए थे, एकोमोडेशन में रहने के जो तीन दिन का खर्चा था वो था पचास हज़ार पे और जो फूड था वो था पंद्रह हज़ार रुपये का। फूड के ऊपर टैक्स का टैक्स का रेट था अठारह परसेंट और रहने के ऊपर था पाँच परसेंट। तो यहाँ पे नेचुरल चीज़ कौन सी थी, यानी कि प्रिंसिपल सप्लाई कौन सी थी, ये पचास हज़ार रुपये जिसकी वजह से आपको फूड मिला था। तो यानी कि अब ये इसको टोटल करेंगे पचास प्लस पंद्रह को पैंसठ को, और टैक्स हम कौन से रेट से देंगे, पाँच परसेंट से देंगे, पंद्रह से नहीं देंगे, और सॉरी अठारह से नहीं देंगे। टोटल जो ये नेचुरली बंडल हुआ था, इसमें जो प्रिंसिपल सप्लाई है उसके ऊपर जो टैक्स का रेट था उससे आपको टैक्स पे करना पड़ेगा इस टोटल अमाउंट पे। तो ये taxability होती है किसकी, composite supply की, जो सेक्शन एट ए के अंदर दे रखी है। इसके अंदर एग्जाम्पल भी दे रहा है कि मान लो लैपटॉप के साथ आपको बैग बेचा जा रहा है, क्योंकि लैपटॉप के साथ बैग बेचा जाता है, नेचुरली बंडल होता है, क्योंकि आपको बैग खरीदना ही पड़ेगा, अदरवाइज आप लैपटॉप रखोगे कहाँ। तो यहाँ पे जो आपको टैक्स देना पड़ेगा वो कौन से रेट पे देना पड़ेगा, देना दोनों पे पड़ेगा, दोनों के अमाउंट पे। लेकिन जो लैपटॉप के ऊपर आप टैक्स दे रहे हो ना, जैसे मान लो लैपटॉप पे आपको अठारह परसेंट देना पड़ रहा है, बैग पे अगर आप अलग से बैग लेते हैं तो अट्ठाईस परसेंट होता। लेकिन अब आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों का टोटल करके अट्ठारह परसेंट के रेट से टैक्स देना पड़ेगा, इसको अट्ठाईस परसेंट से आपको नहीं देना पड़ेगा। तो ये होता है composite supply. और मिक्स सप्लाई में आपको कैसे टैक्स देना होता है, सेक्शन एट बी के अंदर मैं बता रखा है कि जो भी चीज़ें आपने सारी बंडल की ना, जितनी भी चीज़ें, क्योंकि ये सारी नेचुरली बंडल तो थी नहीं, आपने इसमें फ्रूटी रखी, आपने इसमें चॉकलेट रखी, आपने इसमें चिप्स रखे, आपने इसमें टॉफ़ीज़ रखी। अब जो सारी चीज़ें सबका रेट ऑफ टैक्स जो है अलग अलग होगा। शायद हो सकता है कि फ्रूटी का अलग हो, चॉकलेट का अलग हो, चिप्स का अलग हो, इसका अलग हो। ये नेचुरली बंडल तो थे नहीं, आपने ज़बरदस्ती एक साथ लगाए इनको। तो यहाँ पे जिस इनमें से जिस भी चीज़ का रेट सबसे हाईएस्ट होगा ना टैक्स का, जैसे मान लो कि जो चॉकलेट थी वो बिक्री थी अट्ठाईस परसेंट पे, चिप्स जो थे बिक रहे थे अठारह परसेंट पे, ये जो थे पाँच परसेंट पे, ये जो थे आठ परसेंट पे। तो यानी कि अब आप क्या करोगे, इनकी जितनी वैल्यू, जैसे ये दस का था, ये पचास का था, ये सौ का था, ये सौ का था, अब आप क्या करोगे, सबको टोटल करोगे और उस सीधा सीधा उनके ऊपर अट्ठाईस परसेंट के रेट से टैक्स दे दोगे। अब आप ऐसा नहीं बोलोगे कि इस पर दस परसेंट दूंगा, इस पर पचास दूंगा, इस पर सौ दूंगा। इनमें से जो सबसे हाईएस्ट रेट की चीज़ है वही रेट का टैक्स जो है सब चीज़ों के ऊपर लग जाता है। तो मिक्स सप्लाई के अंदर ये होता है। तो यही यहाँ पे बता रहा है कि mix supply comprising two or more supply shall be treated as supply that particular supply which attract higher rate of tax. तो जिसके ऊपर सबसे हायर रेट ऑफ टैक्स लगता है। इसने एग्जाम्पल दिया है कि मान लो कि आपने एक एम एस कैडबरी है, उसने क्या किया, गिफ्ट सोल्ड किए जिसके अंदर चॉकलेट और फ्रेश जूस था। तो चॉकलेट के ऊपर अट्ठाईस परसेंट का रेट था और फ्रेश जूस के ऊपर बारह परसेंट का रेट था। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो मिक्स सप्लाई है उसके ऊपर कौन सा रेट लगेगा GST का, अट्ठाईस परसेंट, दोनों में से जो हाईएस्ट है। तो इस रेट के ऊपर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो यही चीज़ इसने समझाई है कि composite में किस तरीके से होता है। composite में जो नेचुरली जो प्रिंसिपल सप्लाई थी उसके रेट पे आपको टैक्स पे करना पड़ता है, और मिक्स सप्लाई के अंदर जो हाईएस्ट रेट था सबके सब में से टैक्स का, उसके ऊपर आपको पे करना पड़ता है।
तो ये इसने एक टेबल टाइप बना दिया कि कैसे आप पहचान सकते हैं कि कोई चीज़ जो है composite supply है या मिक्स सप्लाई है। वैसे आपको समझ आ गया होगा, अब आप पहचान पाओगे खुद ही, लेकिन फिर भी इसने समझा रखा है तो हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या देखना है कि क्या वो दो चीज़ें जो या तीन चीज़ें चार चीज़ें एक साथ दी जा रही है, क्या वो नेचुरली बंडल्ड है कि वो एक साथ नेसेसिटी है उनकी। सबसे पहले आपको ये देखना है। तो अगर ये येस है तो यानी कि वो composite supply है, मिक्स सप्लाई में ऐसा नहीं होता। क्या वो दोनों एक साथ सप्लाई हुए हैं तो दोनों में एक साथ सप्लाई होते हैं, चाहे composite supply हो मिक्स सप्लाई हो। क्या उनको हम सेपरेटली सप्लाई कर सकते हैं? composite में हम नहीं कर सकते होते, मिक्स में हम कर सकते होते हैं। क्या एक जो है वो प्रीडोमिनेंट है, यानी कि एक जो है प्रिंसिपल है उसके अंदर, तो हाँ composite supply में एक प्रिंसिपल होता है, लेकिन मिक्स सप्लाई में कोई भी प्रिंसिपल नहीं होता। Other supply is not aim in itself of recipient की दूसरी चीज़ जो होती है वो सप्लाई करने का एम नहीं होता। मैं बैग थोड़ा ना बेचना चाहता था जब मैं लैपटॉप बेचना चाह रहा हूँ, लेकिन वो देना पड़ेगा। तो यस composite supply में ऐसा होता है, लेकिन मिक्स सप्लाई में ऐसा नहीं होता कि भाई मैं तो अपनी चॉकलेट भी बेचना चाहता था, फ्रूटी भी बेचना चाहता था, चॉकलेट भी बेचना चाहता था, सब कुछ बेचना चाहता था। Each supply is price separately दोनों में, ऐसा किसी में भी नहीं होता कि हम हर एक सप्लाई को अलग अलग से जो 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 भी सामान है सबको अलग अलग से प्राइस दें, सबको हम एक साथ प्राइस दे के, मतलब जो भी उनका प्राइस होता है उसको टोटल कर देते हैं, फिर उसके ऊपर GST का रेट लगाते हैं। ऑल सप्लाईज आर गुड्स, हाँ दो सारी सप्लाई जो होती है वो गुड्स होती है। ऑल सप्लाईज आर सर्विसेज, सारी सप्लाई सर्विसेज होती है, यानी चाहे आप चाहे सब सर्विसेज हो चाहे आपकी गुड्स हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आप सबके ऊपर ही अप्लाई कर सकते हो। एक गुड्स हो सकता है, दूसरा सर्विस हो सकता है, हाँ ऐसा भी हो सकता है, जैसे मैंने आपको उसका एग्जांपल दिया रेस्टोरेंट वाला, तो ऐसा कुछ भी हो सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये composite supply और मिक्स सप्लाई के बीच में इस तरीके से मेन डिफरेंस आप देख रहे हो तो नेचुरली बंडल्ड वाला ही आ रहा है। अब इसके अंदर एक दो केस हैं, वो देख लो, दो केसेज हैं मेनली जो आपको हेल्प करेंगे इस टॉपिक को और अच्छे से समझाने में। आता है Aqua Care Surat R O technology private limited 2019 का। इसके अंदर क्या है कि यहाँ पे क्या पूछा गया था कि एक कंपनी जो थी वो वाटर बेच रही थी कंटेनर्स के अंदर, whether selling of container and water is a composite supply. तो ये जो कंटेनर और वाटर एक साथ बेचा जा रहा था, यहाँ पे पूछा गया कि क्या ये composite supply होगा या नहीं होगा। तो आप एक बार पहले कोशिश कीजिए इस बॉक्स के हिसाब से आइडेंटिफाई करने के लिए, या जितना भी तक आपने समझा है उसके हिसाब से आइडेंटिफाई करने की, then हम देखते हैं कोर्ट ने क्या बोला। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, water can not be sold stand alone. आप ऐसा थोड़ा ना कि पानी को आप अलग से बेच सकते हो कि ये लो आप हाथों में पकड़ के पानी को बेच रहे हो, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो आप उसको, आपको उसको किसी ना किसी चीज़ में भरना पड़ेगा, तो कंटेनर में तो आपको उसको भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो सप्लाई है वो कैसी मानी जाएगी, नेचुरली बंडल मानी जाएगी। और यहाँ पे इसलिए ये जो वाटर को बेचा जा रहा है कंटेनर के अंदर, ये composite supply कहलाया जाएगा। सिंपल सी बात है वही कि नेचुरली बंडल्ड है या नहीं है, आप पानी को अलग से थोड़ा ना बेच पाते, तो इसलिए ये composite supply है। इस केस के अंदर हेल्ड हुआ कि कंटेनर्स और जो वाटर सप्लाई आप साथ में कर रहे हो ये नेचुरली बंडल्ड है, तो ये composite supply आ जाएंगे। Then ये एक एडवांस रूलिंग थी M F A R hotels and resorts private limited 2020 के रूलिंग है। इसके अंदर क्या बोला गया कि क्या क्वेरी पूछी गई थी एप्लीकेंट के द्वारा इसने पूछा था कि what is the rate of tax applicable on the supply of tobacco when these items are supplied independently, कि अगर मैं स-, जो सिगरेट है उसको अलग से बेच रहा हूँ, इंडिपेंडेंटली बेच रहा हूँ और ए-, एक साथ किसी के साथ कंपोज करके या एक इकट्ठे करके नहीं बेच रहा हूँ, and not as composite supply in the restaurant, तो इसके ऊपर रेट ऑफ टैक्स क्या लगेगा। In other word, what is the rate of GST if these items alone are supplied and not along with food as composite supply to the guest? कि मैं फूड के साथ उसको नहीं बेच रहा, composite supply नहीं कर रहा, इंडिपेंडेंटली मैं टबैको को बेच रहा हूँ, तो वहाँ पे उसके ऊपर क्या रेट लगेगा, ये इसके अंदर पूछा गया था क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हेल्ड किया गया, क्या रूलिंग दी गई। The applicant supplies cigarette as a separate supply in the restaurant to a casual guest who do not avail any other services offered by the applicant other than buying cigarette at the restaurant. तो भाई जो सिर्फ आके सिगरेट खरीद रहे हैं उनको ऐसे ज़बरदस्ती थोड़ा ना बोलेंगे कि आप खाना भी खरीदो। तो यहाँ पे हम ऐसे किसी किसी को हम इंडिविजुअली सिगरेट बेच रहे हैं होटल के अंदर। The applicant in the menu for restaurant has various cigarette products, जैसे कि, uh, that is any guest who come to the restaurant can have cigarette alone also, these are in the menu of the restaurant. कि भाई मेरे जो अपना मेन्यू बना रखा है उसके अंदर बहुत सारी टाइप की सिगरेट रखी हुई है, तो अगर कोई गेस्ट आता है तो वो सिर्फ ऐसा भी कर सकता है कि वो सिर्फ सिगरेट खरीद ले। When a guest, चाहे वो रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट है, comes to the restaurant and orders from menu tobacco product, it involves supply of goods. तो ये अपने आप में सप्लाई ऑफ गुड्स हो रही है, ये तो हमें पता चल ही रहा है। And supply of services by the restaurant, और रेस्टोरेंट जो अपनी सप्लाई सर्विसेज दे रहा है कि भाई ला के दे रहा है उसको, जो भी अपनी सर्विसेज दे रहा है उसको। In this case both the supplies are taxable, दोनों ही सप्लाई जो है टैक्सेबल है, जो रेस्टोरेंट अपनी सर्विस दे रहा है उसको और जो सिगरेट दे रहा है, यानी कि गुड्स जो दे रहा है और जो सर्विस दे रहा है दोनों ही टैक्सेबल है। The serving of any item by restaurant involves the supply of the item along with the use of facilities, staff of the restaurant. However, in case the sale of cigarette products are not naturally bundled together with the restaurant services. अब ये जो, अब ज़रूरी थोड़ा ना है कि मैं अगर सर्विसेज दूंगा तभी जो है सिगरेट बिके, बि-, अ, बिकेगी, कि भाई जो सर-, स्टाफ है वो जब ला के देगा तभी कोई सिगरेट खरीद सकता है, मैं दुकान से जाके भी तो नॉर्मली खरीद सकता हूँ। तो नेचुरली बंडल्ड तो चीज़ नहीं है कि आपको सर्विसेज देनी ही देनी है इसलिए आपकी सिगरेट बिकेगी। As a service of the restaurant involves serving food and beverages alone in the normal course, hence it is not composite supply. इसलिए हम इसको composite supply नहीं बोल सकते, जो सर्विस ऑफ रेस्टोरेंट और जो सिगरेट है, as per section 230 of the Act. However, when such cigarette product are supplied by the restaurant, a single price is charged seen in the invoices submitted by the applicant. तो अब जब, लेकिन जब वो अपना सप्लाई करते हैं ना, बिल बनाते हैं, जब अगर जैसे उनसे कोई सिगरेट खरीदता है तो बिल के अंदर जो सिगरेट का प्राइस होता है और जो उनके सर्विसेज होते हैं उनको टोटल करके एक ही प्राइस पे वो चार्ज कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे section two, uh, sub section 74 mix supply की डेफिनेशन देता है जो अभी अपने ऊपर पड़ी है। तो in the instant case supply of tobacco product by the restaurant is not composite supply, तो वो composite सप्लाई नहीं है, but involve supply of two individual supply of goods. तो यहाँ पे आप दो अलग अलग चीज़ें दे रहे हो, आप सिगरेट अलग से यानी कि गुड्स अलग से बेच रहे हो और सर्विसेज अलग से बेच रहे हो। तो and supply of services serving by the restaurant, such supply is mix supply. तो यहाँ पे क्या हेल्ड हुआ इस रूलिंग के अंदर कि ये मिक्स सप्लाई है, कि अगर आप सिगरेट अलग से बेच रहे हो तो आप मिक्स सप्लाई कर रहे हो जो साथ में आप अपनी सर्विसेज दे रहे हो। तो ये चीज़ इसके अंदर हेल्ड हुई थी।
M F A R hotels and resorts private limited में। तो I hope आपको मिक्स सप्लाई और composite supply का जो कंसेप्ट है वो समझ आ गया हो कि मिक्स सप्लाई में क्या होता है और composite supply में क्या होता है, और आपको सेक्शन भी याद हो गया होगा। टू सब सेक्शन किसके अंदर हमें composite supply की डेफिनेशन दे रखी है, टू सबसेक्शन थर्टी में composite, two subsection subsection seventy four के अंदर mix supply, section eight subsection या क्लॉज ए के अंदर हमें composite supply की taxability, section eight clause B के अंदर हमें मिक्स सप्लाई की taxability बता रखी है। तो यहाँ पे हमारा मिक्स सप्लाई और composite supply का टॉपिक खत्म होता है। नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसके अंदर हम कौन सा टॉपिक समझेंगे, levy and collection of tax, जो कि section nine of the C G S T act आता है। तो सेक्शन सेवन, सेक्शन एट और दो सब जो डेफिनेशन क्लॉज का सेक्शन है वो भी आपके कंप्लीट हो गए हैं। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।